आज हम इस वीडियो में कर्मकांड क्या है, कर्मकांड शब्द, कर्मकांड के मुख्य अंग और कर्मकांड के ग्रंथ, इन सब के विषय पर इस वीडियो में विस्तार से जानेंगे। वैदिक संस्कृति का कर्मकांड प्रधान अंग है। यह मनुष्य के अनेकों भौतिक और आध्यात्मिक इच्छाओं को पूर्ण करता है। कई प्राचीन ऋषि महर्षि जो कर्मकांडी थे, वे शास्त्रों के अनुसार ही अपना जीवन व्यतीत किया करते थे और कर्मकांड के द्वारा अपना और जगत का कल्याण किया करते थे। आपको बता दें कि संपूर्ण वैदिक धर्म तीन कांडों में विभक्त है, या कहें संपूर्ण वेद तीन कांडों में विभक्त है। पहला है कर्मकांड, दूसरा है ज्ञानकांड और तीसरा है भक्ति या कहें उपासना कांड। वेद का अधिक अंश कर्मकांड से परिपूर्ण है। वेद के एक लाख वेद मंत्र में से अस्सी हजार कर्मकांड की ऋचाएं हैं, इसलिए पूरी तरह से कर्मकांड का वर्णन करना संभव नहीं है। भागवत पुराण के ग्यारहवें स्कंद के सत्ताईसवें अध्याय के छठवें श्लोक में श्री कृष्ण जी ने उद्धव जी से कहा, उद्धव जी, कर्मकांड का इतना विस्तार है कि उसकी कोई सीमा नहीं है। तो जिस विषय की कोई सीमा नहीं है उस पर आप जो भी कहें वह कम ही होगा। लेकिन फिर भी इस वीडियो में हम कर्मकांड के मुख्य विषयों को जानेंगे। कर्मकांड शब्द। कर्मकांड यह शब्द कर्म और कांड से मिलकर बना है। कर्म तो आप समझते ही हैं क्योंकि हमने पहले ही एक वीडियो में आपको बताया है। तो सब कुछ जो आप करते हैं वो कर्म है और कांड इसका अर्थ किसी घटना से है, जीवन के किसी अध्याय से है। उदाहरण से समझे, सूर्य उदय होना यह एक घटना है। अब इस घटना पर क्या कर्म करना चाहिए, इसके लिए आपको कर्मकांड जानना होगा। दूसरे उदाहरण से समझे, विवाह यह एक जीवन का अध्याय है। जीवन के इस महत्वपूर्ण अध्याय पर क्या कर्म करना चाहिए, इसके लिए आपको कर्मकांड जानना होगा। कर्मकांड वह विधि है जिसके द्वारा यजमान को इस लोक में अभिष्ट फल की प्राप्ति हो और मृत्यु उपरांत यथेष्ट यानी जितना चाहे उतना सुख मिले, ऐसा एक विधि है। कर्मकांड के मुख्य अंग। कर्मकांड में यज्ञ सबसे मुख्य है क्योंकि वेद के कर्मकांड भाग में यज्ञादिक विभिन्न अनुष्ठानों का विशेष वर्णन है, इसलिए यज्ञ कर्मकांड का मुख्य विषय है। यज्ञ कर्मकांड का मुख्य विषय होने के कारण यज्ञ में मंत्रों का उपयोग यानी उनका उच्चारण किया जाता है। उदाहरण के लिए संध्या के समय, विवाह के समय, भूमि पूजन आदि के समय यज्ञ किया जाता है और मंत्रों का उच्चारण किया जाता है। कर्मकांड को केवल यज्ञ नहीं समझना चाहिए क्योंकि कर्मकांड सामाजिक और धार्मिक जीवन पर भी प्रकाश डालता है। जैसे व्यक्ति के जन्म से पूर्व से प्रारंभ होकर मृत्यु पर्यंत चलने वाला विभिन्न धार्मिक कृत्य भी कर्मकांड हैं, जिसे आप उपनयन संस्कार के नाम से जानते हैं। इसलिए कर्मकांड का संबंध मानव के सभी प्रकार के कर्मों से हो जाता है।
इसमें यज्ञ, सेवा, पूजा, मनुष्य का आचरण, वर्णाश्रम धर्म आदि आते हैं। लेकिन यह भी ध्यान रहे कि कर्मकांड का विधि विधान अत्यंत कठिन है। इस विषय में भागवत पुराण के दसवां स्कंद के चौसठवें अध्याय में राजा नृग की कथा प्रमाण है। यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट पर पढ़ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है। वे गोदान करने में कुछ भूल कर दिए, जिसके परिणाम स्वरूप उन्हें अगले जन्म में गिरगिट बनना पड़ा। इस संदर्भ में एक बात और ध्यान करने योग्य है कि वेद मंत्र में स्वर होता है, उदात अनुदात स्वरित। यदि उनका सही से उच्चारण नहीं हुआ तो अर्थ का अनर्थ हो जाता है। इसलिए गायत्री मंत्र आदि को यूं ही नहीं उच्चारण किया करें, स्वर सहित किया करें, नहीं तो अर्थ का अनर्थ हो जाएगा। इसलिए कर्मकांड में एक भी गलती करने पर उसका परिणाम भी भोगना पड़ता है। यदि कर्मकांड को संक्षेप और सरल शब्दों में कहें तो कर्मकांड में वर्ण और आश्रम, यह वर्णाश्रम का पालन करना होता है। इसी के अंतर्गत सभी चीजें हैं, यज्ञ, सेवा, पूजा, मनुष्य का आचरण इत्यादि। इसका विधिवत पालन करने से व्यक्ति पुण्य अर्जित करता है, जिससे वह पुण्यलोक यानी स्वर्गलोक या भगवान के लोक में मरणोपरांत जाता है। ध्यान दे, भगवान का लोक भी कर्मकांड दिला सकता है अगर विधिवत पालन हो तो। ऐसा इसलिए क्योंकि कर्मकांड में भगवान की भक्ति करने को भी कहा गया है। आप किसी भी वर्ण में हो, किसी भी आश्रम में हो, आपको भगवान की भक्ति करनी है। उदाहरण है पांडव, उन्होंने वर्णाश्रम धर्म का पालन भी किया, भक्ति भी किया और अंत में जो भक्तों को गति मिलती है वही गति भी मिली। कर्मकांड के ग्रंथ। यद्यपि अन्य तीन वेद में कर्मकांड का वर्णन है, किंतु यजुर्वेद के प्रथम से उनतालीसवें अध्याय तक कर्मकांड का ही वर्णन मिलता है। इसके अलावा कर्मकांड के बारे में दो महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं जो वेद अनुसार हैं। पहला है पूर्व मीमांसा दर्शन, यह महर्षि जैमिनि ने लिखा है, और दूसरा है कर्म मीमांसा दर्शन, यह महर्षि भारद्वाज जी ने लिखा है। इनके अलावा सबसे प्रचलित और सबसे बड़ा कर्मकांड के बारे में यदि कोई ग्रंथ है तो वो है महाभारत। महाभारत में एक लाख से भी अधिक श्लोक हैं। हमें कब क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए और किस परिस्थिति में क्या करना चाहिए, इन सब का उल्लेख है। यद्यपि महाभारत एक इतिहास है, लेकिन उस इतिहास में भी कुछ पात्रों ने कर्मकांड का अनुसरण किया है, इसलिए उससे कर्मकांड के विषय में भी कई जानकारियां मिलती हैं। अस्तु, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें। आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में अवश्य बताएं, और यदि आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप यूपीआई द्वारा हमें सपोर्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमने यूपीआई आईडी दिया है। आपका सपोर्ट वांछनीय है।